हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और सब अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। अभी मैं भी रिकवर कर रही हूँ। पता नहीं, कुछ कमेंट कर रहे थे कि आपको कोरोना हो गया होना, मुझे नहीं पता <laughs> कोरोना हुआ है या नहीं हुआ है, क्योंकि हमने कोई टेस्ट नहीं करवाया तो आ, वैसे ठीक है। अगर फीवर रहता जैसे ज़्यादा दिन तो शायद टेस्ट भी करवाते ज़रूर, पर फीवर किसी को ज़्यादा दिन नहीं रहा, क्योंकि तीन दिन तो नॉर्मल सी बात है यार फीवर रहना। उसके बाद थोड़ा वीकनेस और वो है खांसी वगैरह वो लग रही है, और मुँह टेस्टलेस, अभी भी मेरा टेस्टलेस ही है, कुछ भी खाने का स्वाद नहीं लग रहा है। बस आज क्या है, आज मैं खुद का ब्लॉग नहीं बना रही हूँ। आज पता क्या था, आज mundanceramony थी वैसे मेरे भाई के बेटे की, आई I mean mean मेरे भतीजे की, एक ही भतीजा है यार अभी, और उसका था आज mundanceramony. तो मैंने तो वैसे भी नहीं जाना था क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, बट बहुत फोर्स कर रहे थे वो कि चलना है चलना है। और अनफॉर्चुनेटली क्या हुआ कि हम यहाँ पे लग गया लाकडाऊन हमारे, तो फिर जाना कैंसिल हो गया उसका mundanceramony. फिर जैसे पंडित जी को पूछा, उनसे पूछा कि कैसे करेंगे फिर, तो उन्होंने बोला कि आपके, आप उसके बाल घर में ही काट दो, जैसे मामा आएगा और घर में बाल काटेंगे। तो वो सब कुछ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अभी। तो मैंने अपने भाई को बोला था, अपनी भाभी को भी बोला था कि आप एक वीडियो बनाना अच्छी सी, मुझे उसकी वीडियो दिखानी है कि घर में जैसे हमारा किस तरह से हुआ था, क्योंकि जब शिवा का मुंडन हुआ था ना, तो उसका मुंडन भी हमने इसी तरह से किया था। उस टाइम भी कुछ इसी तरह की थी, क्योंकि जैसे शिवा मई में पैदा हुआ है, अभी उसका बर्थडे आने वाला है कुछ दिनों में, तो उसके बाद मई में उसका नहीं निकल रहा था, जैसे शुभ मुहूर्त नहीं निकल रहा था, एक मुहूर्त निकला था उस टाइम कुछ थी अड़चन हमें, जैसे शायद कोई एक्सपायर हुआ था गांव में या कुछ ऐसा था, तो हमारे नहीं ले जाते फिर, तो वैसा था उस टाइम। फिर उसके बाद उसका नहीं निकल रहा था, और उसके बाद हमारे होता है जैसे बच्चा या तो एक साल से पहले उसका मुंडन हो जाएगा, जैसे नौवें महीने में या ग्यारहवें महीने में, या फिर उसका मुंडन होगा जब वो तीसरी साल में लगेगा, दो का कंप्लीट होगा तीसरी साल में लगेगा, या फिर पांचवें साल में। इस तरह से हमारा मुंडन होता है। जैसे टू में नहीं होता, जैसे दो बच्चा एक साल का है पूरा दूसरे साल में लगा है, वैसे मुंडन नहीं होता है। तो वैसा था फिर इसका भी, शिवा का भी, तो ग्यारहवें महीने में फिर इसके बाल भी घर में काटने पड़ते सेम वैसे जैसे मैं अभी आपके साथ शेयर करूंगी अभी आगे। तो मुझे लगा कि ये वीडियो यार मुझे आपके साथ शेयर करना चाहिए, तो ये वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि घर में हमारा मुंडन कैसे होता है। फिर अब जो बाल है ना वो काटेंगे, फिर वो बाद में उसके फिर से जो हाँ, ननिहाल का देवता होगा ना, जैसे माई मेरी मायके की तरफ का या मेरी भाभी के मायके की तरफ का होगा, वहां पे वो बाल बाद में चढ़ाए जाएंगे। अभी तो बा, बाल सेम मुहूर्त के साथ घर में काटे तो वो दिखाऊंगी मैं आपको। शिवा का भी सेम वैसे ही हुआ था, वो मैं आपको अभी दिखाऊंगी, ठीक है। तो इसीलिए मैंने ये ब्लॉग बनाया है छोटा सा, छोटा सा क्या मुझे लगता है थोड़ा बड़ा ही हो जाएगा, क्योंकि मैं जब बोलने लगती हूँ तब भी कुछ ज्यादा ही बोल जाती हूँ। तो अभी आपके साथ आगे वो शेयर कर रही हूँ। देखिए आप मेरे भतीजे का मुंडन किस तरह से हुआ, साथ में दोनों भतीजे का भी हुआ है, तो वो आपके साथ अभी शेयर कर रही हूँ।
तो शुरू में मैं mundanceramony के कुछ फ़ोटोज़ लगा रही हूँ। ये देखिए, ये है मेरा भाई का बेटा जिसका मुंडन अभी हो रहा है। देखिए काटे जा रहे हैं इसके बाल, ये देखिए इतने लंबे हो गए थे इसके बाल। और बाल कटने के बाद में मैं दिखाऊंगी किस तरह से लग रहा है ये। सबके बाल काटे, देखिए बेटियों के बाल भी कटते हैं हमारे यहाँ पर ना, बेटी का बाल भी चढ़ता है तो वो भी अभी एज इट इज़ मैं रखूँगी इसको।
काटी दो बहन सारे बाल।
काट दिए आपके बाल अब।
सारे काटी दो।
रुक जाओ अब, रुक जाओ, मशीन लेके आता हूँ मैं।
मशीन का है?
नहीं भाई तुसी नहीं कटा भाई बे।
ना बड़े बड़े काट है ना
हाँ बड़े बड़े काटने पौने।
ये मशीन
बड़े
ये करा
नहीं नहीं ये गंजे करने हो।
बॉय कटिंग करवानी थी थोड़ी जैसे बाल तो तेरे घने तो थे।
ओ इनो बटा इनो बड़े बड़े
बड़े बड़े छोटे मशीन नहीं भैया मेरे।
टकले बनाने तेरे।
तो मुनिया तो कुछ नहीं है और तो कट्टी भी दिन तना गाने भी आवने थे बाबा तो तेरे तो थे बाल।
कहाँ गए तानू के बाल?
अभी बाल है ना उनके बालों सर पे है ना।
बुखार भी होना जो बाला कहीं जाओ बुखार बुखार।
नहीं रखने
बस मिठे कटने दा ना ज़्यादा।
पट्ठे कर देंगे एक तो कैंची ने ये कैंची जाना था।
फिर उमरान से
इन्हें ना तो कुछ नहीं इन्हें रख दो तो सब्जी फिर।
ये मुनि अभी आज करने टकलिया
नहीं नहीं फिर घट गए नहीं।
है?
यही करनी एक ही टकली।
ये सब कर दो बड़े बड़े
कौन?
यही करनी टकली।
आज करनी ना है?
कट दो
हाँ कर दो तो एक लगे।
पर ये सारे भी रुके रख पूरे।
ना ये जेठ
नहीं ये सरी लगाई एक गेनू।
ये सारे ना लगने यही।
ये नहीं सरी नहीं चढ़ाई एक गेनू।
नहीं है नहीं कुछ नहीं चढ़ जाए सारे।
इन्हें कुछ नहीं है जेठ से थी।
ऐसे रुक जाओ, पापा करते हैं अब आपकी कटिंग।
बोलो हेलो। बोलो हेलो। काट दिए इसके बाल। ये बंदर बना दिए इसको। हाँ मैं वो तेरे ना आशीष ने क्यों इस कटने इसकी टोपी इसकी टोपी लेके आओ अब।
दानू काट दूं मशीन के साथ। हाँ रुक जाओ बेटा, यहाँ आओ, यहाँ आ जाओ मेरे गुल्लू।
आज जो कपड़े भी नहीं आने।
अब इसको
छोटे छोटे करेंगे, सुंदर मुंदर बनाएंगे बतानू को।
अब इसको नए कपड़े पहनाएंगे अभी।
पापा की तरह रखेंगे इतने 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 नए कपड़े पहनेंगे फिर आज।
फिर कटे नो फेर है ना फिर कटे नो।
नहीं कट दे फिर।
फिर
तो
आज बैठ बैठ जाओ यहाँ बैठ जाओ।
नुहाने वो कपड़े पहनाने वो।
सो, पता नहीं आपको समझ आया या नहीं आया लैंग्वेज हमारी क्योंकि मैंने इसको एज इट इज़ रहने दिया था जैसे भी बात कर रही थी मैंने इसमें वॉइस ओवर नहीं किया ऊपर से। और ये है मेरे भाई का बेटा रिधान और जो बैठा है गोदी में जैसे बाल जिस इसके काटे तो इसके मामा ने ये बाल काटे इसके और सारे बाल देखिए गोदी में रख दिए हैं रेड कपड़े में रखते हैं इनको रखेंगे अभी और बाद में इनको चढ़ाया जाएगा। जैसे मेरी भाभी का मायका होगा वहाँ पे इन बालों को चढ़ाया जाएगा। और साथ में मेरी दूसरी जो भाभी है उनकी बेटी भी है उसके बाल भी काटे हैं दोनों क्योंकि बहन के बाल भी का साथ में काटे जाते हैं तो भाई के बाल भी तो इनको ये बाल अब इस तरह से गांठ के रखते हैं। इसमें शायद नारियल भी होता है साथ में नारियल के साथ रखे जाते हैं ये क्योंकि नारियल हमारे शुभ माना जाता है एक नारियल सूखा नारियल रखा जाता है और उसके साथ ये बाल इस तरह से रखे जाते हैं। मैंने भी ऐसे ही रखे थे सेम जब शिवा का घर में उसका भी इसी तरह से मुंडन करना पड़ा था तो उसके बाल भी इसी ही तरह से घर में काटे थे और फिर वो रख दिए थे और बाद में फिर वो चढ़ाए थे। वो mundanceramony मैंने आपके साथ शेयर की है। जैसे मैंने अभी की थी अपनी कज़न जो सिस्टर थी मेरी उसकी हुआ था। उसके तो वहाँ पे ही काटे जो गाँव के देवता है जैसे हमारे वहाँ पे उसके तो बेटे के बाल वहीं पे ही काटे थे पर इसके घर में काटे हैं। तो ये देखिए उधर <laughs> और जो बेटा है ना मेरे भाई का उसका नाम रिधान है और ये दूसरी जो बेटी है जो साथ में देखिए उसके बाल भी काटती मुझे बड़े अजीब से लग रहे हैं दोनों तो बाल काटने के बाद। और इनके बाल भी कब से काटना चाह रहे थे और जब ये नौ शायद छोटा ही था रिधान उस टाइम काटने थे पर उस टाइम मेरे पापा एक्सपायर हो गए थे। तो फिर जैसे घर में एक्सपायर हुआ हो कोई तो उस बाल नहीं चढ़ते हैं हमारे एक साल तक कुछ भी नहीं होता है। तो वैसा था उस टाइम इसके बाल भी नहीं और अब ये तीसरी साल में लगा था। अभी ये भी तीन साल का हो जाएगा कुछ दिनों में तो हमारे यहाँ पर लाकडाऊन लग गया उसके बाद इसका भी मुहूर्त नहीं निकल रहा है। और फिर हमारे जैसे दक्षिणायन लग जाएगा बाईस जुलाई के बाद तो उससे पहले ये दस जून को ये फिर तीन साल का हो जाएगा पूरा तो इसका भी कोई मुहूर्त नहीं निकल रहा है। और निकलेगा भी तो अभी पता नहीं हमारे बहुत स्ट्रिक्टनेस हो गई है यहाँ पर जैसे लाकडाऊन लगा है तो। तो इस वजह से नहीं, फिर इसके बाल भी घर में काटना पड़े। कभी कभी सब कुछ प्रोग्राम था मतलब सब कुछ बनाया था बट अचानक से लाकडाऊन लग गया, एक दिन पहले ही लाकडाऊन लग गया तो सब कुछ धरा रह गया फिर और इस वजह से फिर हम बाल घर में काटने पड़े। और ये देखिए, ये है रिधान, इसके बाल काटे ये अभी तो अभी इनके बाल पूरे काट देंगे क्योंकि अभी सिर्फ सीज़र से ना थोड़े छोटे ही किए हैं इनके बाल। और अभी मेरा भाई बोल रहा है कि मैं खुद मशीन लगाऊंगा और काट देंगे क्योंकि उधर भी नहीं ले जा सकते, जैसे लाकडाऊन है तो नहीं ले जा सकते, तो खुद ही काटने हैं देखिए मशीन से घर में। और ये देखिए कैसा लग रहा है, ये पूरा मुझे अपना भाई याद आ रहा है, वो ऐसा लगता था सेम टू सेम। और ये मेरे भाई की बेटी इसके काटे। सो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।